नमस्कार, आप देख रहे हैं जनता टीवी का खास कार्यक्रम राजनीति और मैं हूं आपके साथ पूजा मोहन पांडे। खबरों की शुरुआत करने से पहले सबसे पहले आपको दिखाते हैं वो चार तस्वीरें जिसके जरिए हम आपको बताएंगे कि आज राजनीति में हम आपके लिए क्या कुछ खास लेकर के आए हैं। हार का जिम्मेदार कौन? आपको बता दें 2019 के चुनावों के बाद लगातार जो कांग्रेस पार्टी है वो हार पर मंथन कर रही है और जो पार्टी हाई कमान है वो जुटे हैं दिल्ली में और लगातार हार पर मंथन होते हुए ये निकाला जा रहा है, निकालने की कोशिश की जा रही है कि आखिरकार कांग्रेस की जो इतनी बड़ी हार है उसके पीछे जिम्मेदार कौन है। हाईकमान इस पर विचार विमर्श लगातार कर रहे हैं, लगातार मंथन का दौर भी जारी है। सपा को शिवपाल की ना, तो उत्तर प्रदेश जनसंख्या की दृष्टि से सबसे बड़ा प्रदेश है उत्तर प्रदेश और यहाँ के सियासी समीकरण भी उतने ही अहम हो जाते हैं, उतने ही बड़े हो जाते हैं। और क्षेत्रीय दलों की बात करें तो सपा और बसपा दो क्षेत्रीय दल ऐसे हैं जो कि प्रमुख दलों में शुमार हैं। और अब बसपा और सपा का जो गठबंधन था वो फिलहाल टूट चुका है। मायावती और अखिलेश यादव ने निर्णय लिया है कि वो दोनों ही विधानसभा चुनावों में 2022 के विधानसभा चुनावों में और आगे के उपचुनावों में भी अकेले ही रण में ताल ठोकते हुए नजर आएंगे। और फिलहाल जो सपा सुप्रीमो है मुलायम सिंह यादव, उन्होंने लगातार कमान संभाली है पार्टी की और उनकी तरफ से ये कोशिश की जा रही है कि किसी तरीके से सपा कुनबे को एक फ्रेम में सेट किया जा सके। तो Shivpal Singh Yadav, चाचा शिवपाल यादव, उनकी ना हो गई है सपा को, ये हम आपको बताएंगे। Shivraj singh Chouhan को नया प्रभार मिला है, ये मध्य प्रदेश से रिलेटेड स्टोरी हम आपको दिखाने वाले हैं। पूर्व मुख्यमंत्री हैं Shivraj singh Chouhan और इन पर बीजेपी पार्टी ने एक बार फिर से एक विश्वास जताया है, एक नई जिम्मेदारी के साथ विश्वास जताया है, वो हम आपको बताने वाले हैं। सुन लो हुड्डा जी, अनिल विज हरियाणा के काफी कद्दावर नेता भी हैं और अपने विवादित बोलों के लिए भी जाने जाते हैं। तो एक बार फिर से अनिल विज ने भूपेंद्र सिंह हुड्डा पर, या यूं कहें कि हुड्डा परि, हुड्डा परिवार पर निशाना साधा है। ये हम आपको दिखाएंगे कि क्या कुछ निशाना साधा गया है और किस तरीके से, किस तलखी के साथ अनिल विज ने बयान दिया है।
लेटेस्ट अपडेट्स के लिए दबाना न भूलें बेल आइकन और सब्सक्राइब करें हमारा यूट्यूब चैनल।